चलि सीथा चलते हैं विधान सभा प्रकार है सत्तापक्ष सभाकष में समस्त महिला सदस है तता साहरनपुर सामली मुझफर नगर बिजनवर मुरादाबाद संभल रामपुर अम्रोहा मेरठ और भागपत गाजियाबाद हापूर गौतमबुध नगर बुलन सहर अलीगर हाथरस मतुरा आगरा फिरोजाबाद क करनाउज इटाया इटावा और रहिया कानपुर देहात और जीलों के समस्त सदस गण और जो दू इधर लाभी है विपक्ष सभाकक्ष में नामने देशी सदस से और सेस अन्य जीलों के समस्त माननी सदस गण अपना साहित पड़ात करने अकस्ट करें वाने वित्त मंतर जी धन्य बाद अद्रिक जी माननी अद्यक्ष बहुत है आपकी प्रतियां भी तरीट कर दिया मैं बित्तिय वर्ष 2020-21 का बजट पस्तुत करता हूं मानिवर उत्तर पदेश भारतिय संस्कृत का बोध छेत्र है गंगा यहां है यमुना भी यहां है रिश्यों की नदीतमा सरस्वती यहीं इसी भूब छेत्र में प्रवाहित थी अब भले ही अद्रश्य हो लेकिन हम सब के मानस में वे आज भी प्रवाहमान हैं तीनों का संगम तीर्थ राज प्रयाग राज यहां है यहीं 2019 में दुनिया के सबसे बले मेले कुम्ब का अभूत पुल आयोजन बहुत भबिता के साथ किया गया परवरी 2019 में उत्तर पदेश इन्वेस्टर समिट का सफल आयोजन कि किया गया किसानों की आय दुगना करने के उद्देश से मिलियन फॉर्मर से स्कूल कारकम आयोजित किया गया तथा अंतर राश्टि इधान संस्थां फिलिपीन्स की पहली शाखा बारानसी में स्थापित हुई इसी काशी से हमारे यश्ष्वत सी प्रधान मंतरी मनीश श् सुगदयों जी की कता भूम यहां है शरी करस्ट की रास भूमी 작은 भूमी भी यहीं है शरी राम की पावनपुरी एउध्या यहीं है बुद्ध भूमी यहां है इस इस पडेश ने नो कुझान मंत्री देश को दिये रहें उत्तर पडेश दर्शन दिंग दर्शन अध्यात्म पौर्वरुष पराक्रम धर्म अर्थ और चामना पुर्शार्थों की क्रुम्ह मिय है हम इससे प्यार करते हैं यह भारतिय राश्ट्रबाद के विककास की यग्ज भूम्य है ये तट्व चिंतन वा अर्थ चिंतन की भूम्य है मानि ये मुख्य मन्त्री योगी अधित्राद जी के कुशल नेतरत्व में उत्तर प्रदेश निरंतर प्रगति की योग तेजी से अगरसर है उत्तर प्रदेश के समगर विकास की द्रश्ची से योगी सरकार का ये बजट समाजिक आर्थिक परिवर्तन का हमारा आर्थ संकल्प है आईए समी संकीरताइं त्याक कर हम सब राज्य का विकास करें और आवम कौशल संबर्धन तता उनके लिए रोजगार किसानों की खुशाली तता सुद्रल कानून विवस्था आवम तुरित ने आए प्रस्तुत बजट में इन चार आयोमों को विशेश बल दिया गया है यहां मैं कहना चाहूँगा कि हमारी सरकार द्वारा प्रस्तुत बर्ष 2017-18 का बजट किसानों को समर्पित था तो बर्ष 2018-19 के बजट में और दोगिक विकास को विशेश इस्थान दिया गया था बर्ष 2019-2020 में महिलाओं के सशक्ति करन के माध्यम से समाज में उनके प्रति दर्ष्टिकोल में सकारात्मक परिवर्तन लाए जाने के लक्ष को प्रधानता प्रधान की गई थी बर्ष 2020-2021 के लिए प्रस्तित इस बजट में मैं प्रधेश के युवाओं की शिक्षा कौश अलसम बर्धान रोजगार के साथ साथ प्रधेश की जलता को मूल भूत अवस्थापना सुमिधाएं और तुरित में आए उपलब्द कराए जाने के प्रति समर्पित समर्पित करता हूँ मनवर आए बेग अनुमानों का उलेक करने के साथ साथ मैं बर्तमान सरकार के अब तक के कारकाल में महत्त पूंग और उलेक नियों पलब्धियों और सरकार दोरा प्रारंब की गई प्रमुक्रियोज राओं और कारकमों का संचिप्त सिंगाब लोकन इस सम्मानिस सदन के समक्ष पस्तुत करना चाहूंगा बर्तमान सरकार ने जब प्रदेश की कमान समाली उस समय हमारे समक्ष अपार चुनवतियां थी प्रदेश किसानों की रगरता दंगों समाजिक तनाओं असुरक्षित महिलाओं इसकूल जाती बेटियों के सम्मान से और अर्थ व्यवस्था की बढ़ाली के दोर से गुजर रहा था इन चुनवतियों को टीम वर्क के साथ अब सरों में बदलने का कार हमारी सरकार ने किया जाती मत मजभब से उपर उठकर गाव गरीब किसान मजदूर को केंदित कर योजनाय बनाई गई प्रदेश में इस करो जनता का विश्वा सर्जित किया है पिछले तीन वर्षों में उत्तर पदेश को प्रतेक छेतर में एक नई पहचान मिली है पदेश ने अपने संसाधरों का सदुपयोग करते हुए विकास के हर छेतर में नई उचाईयां हासिल की है गैरपरों से उड़ सकते हैं हद के हद दीवारों तक और अंबर तक तो वही उड़ेंगे जिनके अपने पर होगे मानिवर आधनिक भारत के महान संथ मनीशी अब मिवाओं के लिए प्रेणा श्रोत शद्धेय श्वामी विवेकारंद के जन्म दिन 12 जन्बरी को 23 वे राष्ट्रे युबाब उत्सव 2020 के रूप में परदेश में आयोजित किया गया इस अवसर पर 12 जन्बरी से 16 जन्बरी तक राष्ट्रे एक ता संपरदाइक संभाव भाई पूरे वारा ζ्ट्रे पोरूश को बहावा देने के वहले कारक्रम आयोजित किये गए इन कारक्रमों में पूरे देश पर ऑच्झे हाई युबाओंग ने पूरे उत्साह के साथ भाग लिया साथ में में सस्टेनेबिल डवलप्मेंट कारकरम तथा लोगतंत्र के प्रति अपनी इस प्रतिवद्धता अब्यक्त की गई कान्फरेंस में राज्य सवा एवम लोग सवा के साथ साथ देश के बिभिने राज्यों की बिधायकाओं के अध्यक्षों एवम सदस्यों द्वारा प्रतिभाग किया गया नमामी गंगे मिशन के अंतरगत 27 जनवरी 2020 से 31 जनवरी 2020 तक पांच दिवसिये गंगा यात्रा का आयजन परदेश में किया गया गंगा यात्रा का शुबारंब बिजनवर और बलिया दोनों इस थलों से किया गया बिजनवर से कानपुर और बलिया से कानपुर तक की यात्राएं सलक मार्ग और नाओ द्वारा की गई इस यात्रा में आठ केंद्री मंत्रियों यात्रा मार्ग में पलने वाले जन्पदों के प्रभारी मंत्रियों तथा अन्य मंत्रियों के साथ जन्साधारान ने भी सक्क्री प्रतिभाग किया मानिवर आप अवगत हैं कि केंद्र सरकार दौरा बर्ष 2015 में योजना आयोक के स्थान पर नीति आयोक का गठन किया गया जिसके अत्यंत सकारात्मक परलाम प्राप्त हुए हैं मैं इस सम्मानिस सदन को अवगत कराना चाहूँगा कि केन सरकार के अनरूप उत्तर पदेश में राज योजना आयोग के स्थान पर राज जनीती आयोग का गठन किया जाएगा राज जनीती आयोग द्वारा राज के समय की तथा सतत विकास के लिए रोड बैप तयार किया जाएगा जन पदिस्तर पर यथार्त परक योजनाय तयार करने तथा उनके समयकन खेत उतंत्र तयार किया जाएगा और दोगिक विकास अवम अवस्थापना मानने प्रधान मंत्री जी के द्वारा भारत की अर्थ विवस्था को वर्ष 2024 तक पाँच ट्रिलियन युवस डॉलर एकॉनमी बनाने का मात्वा कांक्षी लक्ष रखा गया है इसे संबब बनाने के लिए हमारी सरकार ने उत्तर प्रधेश की अर्थ विवस्था को कम से कम एक ट्रिलियन युवस डॉलर एकॉनमी बनाने का लक्ष रखा भारत किया है जिस लक्ष की प्राप्ती है तू प्रधेश के आर्थिक विकास के साथ साथ रोजगार के अवसर उपलत कराने तथा प्रधेश के तेजी से अधोगी करन के लिए प्रधेश सरकार सतत प्रयास रथ है प्रदेश को बिभिन्द छेत्रों में निजी पूंजी विडवेश के निलिये आकरशक गंतब बे बनाने की दिशा में सरकार ने अथक प्रयास किये हैं मातर तीन साल के कारिकाल में इन्वेस्टर समिट दो ग्राउंड ब्रेकिंग सेरे मनी प्रभासी भारती दिवस का आयोजन किया गया है और लगवग दो लाग करोज रुपए का निवेश सुनिश्चित किया गया जो प्रदेश के दोगिक विकास के इतिहास में अभूत पूर्व है प्रदेश में इस आफ डूइंग बिजनस में निरंतर सुनहार हुआ है और उत्तर प्रदेश को एचीवर्स राज्यों की शिर्णी में इस्थान प्राप्त हुआ है ग्यार में डिफेंस एक्सपो का आयोजन लखनुग में पाँच से नो फर्वरी 2020 तक सफलता पूर्वख किया गया इस आयोजन में बिदेशों से रक्षा चेतρ 테 के 3000 से अधिक प्रतुदियों बादेश के दस अजार से अधिक पृतिभागियों ने भाग लिया इस आयोजन में 40 से अधिक देशों के रक्षा मंत्रियों की कांफेंस आयजुत की गई इसमें 23 MOU उत्तर प्रदेश सरकार के डिफेंस कारिडोर की और से हस्ताक्षित किये गए जिन से प्रदेश में लगवक 50,000 का और उपय का निवेश संभावित है प्रदेश की राजधानी लखनव से गाजीपुर तक 341 किलो मीटर लंबाई में पूरवांचल एक्सप्रस वे परियोजना का निर्मालकार प्रारंब हो चुका है परियोजना की कुल लगवक 22,497 का और उपय है गोरखपुर का पूरवांचल एक्सप्रस वे से जोने के लिए लगवक 90 किलो मीटर लंबाई में गोरखपुर लिंक एक्सप्रस वे के निर्मालका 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 वे मार्म से जोड़ने है तू लगवक दो सो सतानबे किलोमीटर लंबाई का बंदेल खंड एक्स्प्रस वे निर्माला धीन है ये एक्स्प्रस वे बंदेल खंड के लिए लाइफ लाइफ लाइन सिद्ध होगा मेरट से प्रियागराज तक लगवक 637 किलोमीटर लंबे ने हेतू डिफेंस इंडस्टियल कोरिडोर पर योजना के लिए आवश्चक भूमी जहासी चित्रकूट जालाउन अली आगरा तथा कानपुर जन्पदों में चिन्नित की गई है नागरी को डैन परदेश में हवाई कनेक्टिविटी को बढ़ावा देने के लिए रीजनल कन कनेक्टिविटी स्कीम के साथ साथ नान दीजनल कनेक्टिविटी उडानों के लिए प्रुथान प्रदान किये जाने की वश्था है राज्य सरकार की इस नीती के सकारात्मक परदामा सुरू बिगत दो बर्षों में उत्तर पदेश से विभिन शेरों की हवाई कनेक्टिव ग्रीन फिल्ड एरपोर्ट के लिए दो हजार करोल रुपए की विवस्था प्रस्तावित है एरपोर्ट का संचालन वर्ष दो हजार तेईस तक संभावित है अयोध्या एरपोर्ट के लिए पांसो करोल रुपए तथा रीजनल करेक्टिविटी स्कीम एरपोर्ट के लिए 92 करोल 50 लाख रुपए की विवस्था बस्तावित है कानून विवस्था राज विवस्था का एक महत्र पुलकार बिदी विवस्था का परवर्तन है बालमिक जी ने रामाया में राज विवस्था भीहीन इस्थिती का बर्लन किया है ऐसे राष्ट में क्रशि और परशुपालन नहीं होते सभाग रहों, उद्ध्यानों, उपासना इस्थलोंबा मंदिनों के निर्मान नहीं होते भाई ब्याप्त रहता है कलाकार अपनी कलाका प्रदर्षन नहीं करते समाजी कुछ सव नहीं होते ब्यापारी कारे नहीं होते पती पतनी साथ साथ परिटन नहीं करते अराजक दशा में लोग परस पर एक दूसरे को ही मारने लगते हैं ऐसी सिती यहां उत्तर प्रदेश में 2016 तक थी भैथा उत्समों के आयोजनों में दंगे थे उपासना इस्थलोंवा, मंदिर निर्माद की चर्चा भी असंबब थी घोर अराजकता थी, बैपारी बसूली के शिकार थे बरतमान सरकार ने हर इस्तर पर अराजकता समार्त करके कानून का शासन स्थापित किया है यहां मैं चंद पंक्तियों में एक और समाज में अराजकता फैलाने की कोशिच करने वाले स्वार थी है समाजिक और राश्ट बिरुदी ताक्तियों तथा दूसरी और उनका ड्टकर मकाबला करने की सरकार की प्रतिबद्दता को ब्यक्ति करना चाहता हूँ नफरतों की आग में जलते हुए माहौल को इस बवस्था ने दिया है कुछ अनोखे काईदे एक तरफ शोर है बगावत है माल है मुलक है सियासत है एक तरफ हांसले है मेहनत है नीती है नियम है हुकूमत हमारी सरकार ने कानून ब्यवस्था पर जीरो टालिएंस की नीती अपनाई है कानून के डर से बदी संख्या में अप राधीब आत्प समर्पकर अत्वा स्वायम जमानत दिरस्त कराकर जेल गए हैं मार्श 2017 से नॉम्बर 2019 तक की अबदी में पुलिस द्वारा कारवाई करत करते हुए बदी संख्या में अबाईद आगन्यास्त कार्तूस बम और 615 अबाईद शस्त्र फैक्ट्री बरामत की गई बरश 2017 के साफेक्ष गतवर्ष दुशकर्म की घट्डाओं में 35 प्रश्यत की कमी आई है इसी प्रकार डकैती में 53 प्रश्यत हत्या में 14 प्रश्यत ल लेक ने सफलता प्राप्त की है पाक सो एक्ट के अंतरगत वर्ष 2018 के आरूपितों को मरतुदंड सरसट को आजीवन कारावास और 420 को अन्य सजा हुई वर्ष 2019 में 3 को मरतुदंड 152 को आजीवन कारावास तथा 585 को अन्य सजा हुई है प्रदेश की जनता को पुलिस की व प्लब्द कराने के उद्देश से यूपी कॉप मोबाइल एप बनाया गया है जिसमें 28 सेवाओं यथा यी प्राथमी की पंजी करन वरिष्ट नागरिक शिकायत लापता व्यक्ती किराइदा सत्यापन आधिकाप समाबेश किया गया है इस एप को पांच लाग से अधिक ल बधनेगर वा लखनव में साहीवर घाने किरिया शील हैं तदा पर्देश के अन्नFit परषयतरी कारियालों में 16 साहीवर घाने इस थापित किये जाने का दिर्णे लिया गया है तो गयोतम बधनेगर तथा लखनव में पुलिस कमिशनरी सिस्टम लागू कर दिया गया है इस दिवस्था में पुलिस द्वारा अपराधियों के विरुद्ध तुरित कारवाई की जा सकेगी महिलाओं की सुरक्षा हेतु दिसंबर 2019 से सुरक्षा कबच्ची उजना आरंब की गई है कामकाजी महिलाओं तथा महिलाओं यातियों द्वारा रात दस बजे से प्राता छे बजे तक 112 पर डायल कर पुलिस सुरक्षा की मांग किये जाने पर पुलिस द्वारा उन्हें उनके गंतब बितक सुरक्षा पहुचाने की बिवस्था की गई है कि से तु 300 पी आरबी में दो दो महिलाएं हर शिफ्ट में नियुक्त की गई हैं आगामी वर्ष के बजट में कानुन विवस्था से संबंधित कत्पई महत्यपून योजनाओं आवमकार कमो है तु प्रस्थावित बजट विवस्था का मैं संच्छित विवर्ण देना चाहूंगा बुलिस बिवाग के अनावासी भवनों के निर्माल हे तू 650 कलो रुपए तथा आवासी भवनों के निर्माल हे तू 600 कलो रुपए की विवस्ता प्रस्ताबित है नवसरजित जन्पदों में आवासी तथा अनावासी भवनों के निर्माल हे तू तीन सो करलो रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है अगरी शमन केंद्र के आवासी तथा अनावासी भवनों के निर्माल है तू एक सो पचास करलो रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है पुलिस बल आधुनी की करना की योजना है तू 122 कलो रुपए की विवस्था प्रस्तावित है बिदिभी ज्यान प्रियोग शालाओं के निर्माल है तू 60 कलो रुपए की विवस्था प्रस्तावित है सेफ सिटी लखनव योजना है तू 97 कलो रुपए की विवस्था प्रस्तावित है उत्तरप्रदेश पुलिस फॉरंसे की उनिवस्टी की प्रस्थापना है तो बीस कलो रुपए की विवस्था प्रस्थाबित है करतब बेपालन के दवरान शहीद अत्वा घायल हुए पुलिस अब हम अगनी शमन सेवा के कर्मचारियों के परिवारों को अनुग्रह भुगत है तो 27 कलो रुपए की विवस्था प्रस्था प्रस्थाबित है अगनी शमन सेवाओं के सुधर करना है तो 10 कलो रुपए तदा अगनी शमन के अंदरों पर बिजनी की विवस्था प्रस्था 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 प्रस्थाबित है सेंटल विक्टिम कंपंसेशन फंड इ अत्या के प्रत्रों में आर्थिक साहता है तु 28 करल रुपई की वियुस्ता, प्रस्ताबित है स्टूडेन्ट पुलिस कैरत योजना है तु 14 करल रुपई की विवस्ता प्रस्ताबित है साइबर क्राइम प्रेवेंशन अगेंस्ट वीमेंड चिल्रन हेतु 3-100 रुरुपे की ब्रशता प्रस्ताभित है जनioned पड लख रो, गौरकपुर तथा, वणाईऊं में? महिला पी, एसी, बाहिनियों इस्थाफित है पड़ेश में से 76 महिला ठाने इस्थाफित है जनपड लखीमपुर खीरी में दो महिला ठाने तता अन्य सभी जन्पदों में एक-एक महिला थाना इस्थापित है महिला एवं बाल का लियान बेटी बचाओ, बेटी पढ़ाओ योजना के अंतरगत कन्या भून हत्या की रोक थाम के लिए जागरूपता कारकम 68 जन्पदों में संचालित किया जा रहा है मुख्यमंत्री कंञ्यासुमंग्ला योजना हेतु 1200 कलो रूपई की विवस्ता प्रस्ताबित है निराश्डित महिला पेंशन योजना के अंतरगत निराश्डित महिलाओं कता उनके बच्चों के भरन पोश्रन हेतु पांसो रुपए की धनराशी प्रतिमा सीधे लावारतियों के खातों में प्रिशित की जाती है इस योजना अंतरगत 1432 को रुपए की ब्युस्ता प्रस्ताबित है ब्रद आवम निराश्टित महिलाओं के पुनरवासन आवम जीवन यापन हेतु स्वधार ग्रह योजना का संचालन किया जा रहा है प्रदेश में कूपोशन की रोग ठाम के लिए राश्टि पोशन अभियान कारकम अनुदित क्या गया है जिसके द्वारा बच्चों की शोरियों तथा महिलाओं में कूपोशन में कमी आई लाई जाएगी इस योजना है तो चार हजार को रुपए की बेवस्ता प्रस्ताबित है युवाओं के लिए युवा समाज के भविश्य के निर्माता है किसी भी समाज का सार्थ है कि हम चतुर दिक विकास युवा उर्जा शक्ति है में अन्चासन से ही संबब है इतिहास गवा है कि बिभिन नकाल खंडों में नकेबल भारत अपितू संपून बिश्य के में युवाओं ने समाज की दिशा बद्री है प्रदेश के युवाओं का आवाहन करते हुए मैं कहना चाहूंगा कि तुमने चाहा तो किया आसमान मुठ्थी में तुमने चाहा तो किया आसमान मुठ्थी में तुमने चाहा तो हवाओं के रुख बदर डाले और तुमने चाहा तो उफंते हुए सागर बांदे तुमने चाहा तो परवतों के सर को चल डाले प्रदेश के युवाओं को स्वरोजगार तथा रोजगार से जोलने के लिए दो महत्पूल योजनाएं मुख्य मंत्री शिक्षुता अपरेंटिशिप प्रोथसान योजना तथा युवा उद्दमिता विकास अभियान युवा प्रारंब किये जाने का दिरलने लिया गया है प्रदेश के युवाओं को उद्दमिता युवा MSME एकाईउं में अन जाब ट्रेनिंग प्रदान कराते हुए उन्हें निश्चित अबदी के रोजगार से जोलने के उद्देश से हमारी सरकार बित्तियवश दोजार बीस इकिस से मुख्यमंत्री शिक्षुता और प्रोथसान योजना को प्रारंब करने जा रही है योजना के किरियानवेन के फलसरूग प्रदेश के युवाओं को उद्दोगों में प्रशिक्षनल के साथ साथ मासिक प्रशिक्षनल भत्ता पदान किया जाएगा युवाओं को मिलने वाले कुल भत्ते में से 1500 रुपए परतिमाह की धनराशी केंद सरकार के द्वारा 1000 रुपए परतिमाह की धनराशी राज सरकार द्वारा तता 6 धनराशी सम्मंदित उद्वोग द्वारा बहन की जाएगी मुक्र मंत्ति शिक्षTurns पूसान योजना के संचालन से प्रदेश के उद्योगों को कुशल कारी गरत था युवाओं को प्रशिक्षल के साथ-साथ रोजगार भी प्राप्त होगा योजना हेतं सव करौद रुपए की विवस्था प्रस्तावित है प्रदेश में लाकों की संक्या में प्रिशिक्षित गुआओं को युबा अद्दमिता विकास अभियान युबा के दौरा रोजगार से सौब लंबन की और बढ़ाने है तो अभिनों पहल की जा रही है प्रदेश के प्रतेक जिले में युवा हव इस्थापित किया जाएगा जो इच्छु की वाओं को परियोजना परिकल्पना से लेकर एक वर्ष तक परियोजनाओं को बित्तिय वर्ष मदद के साथ संचालन में साहता पदान करेगा लगवग एक हजार दो सो करल रुपए की धनराशी जो युवाओं के लिए बिभिन सोता रोजगार युजनाओं में राजिक को प्लब्ध है इस युवा हव के माधव से यह युजनाओं समय के तरूप से किरियान बित की जाएंगी यह युजना एक लाग से अधिक युवाओं को स्वाब लंबन की ओर ले जाएगी पर तेक जिले में युवा हव के स्थापना है तो पचास कव रुपए की विवस्था प्रस्तावी था लग उद्दोग खादी एवम गराम उद्दोग आदी छेत्रों में युवाओं को स्वरोजगार से जोलने के लिए मुख्य मंत्री युवा स्वरोजगार योजना बिश्व करमा श्रम सम्मान योजना प्रधान मंत्री रोजगार स्रेजन कारकरम मुख्य मंत्री गराम खेत्रों में निवास करने वाले युवाओं के लिए विशेश रोजगार योजना संचालित है उच्छी शिक्षा को बलाबा देने हैं तो साहरंदपुर आजम गलवाली गलव में तीन नए राज विश्विद्यालों की स्थापना की जा रही है प्रदेश में पुलिस फारं प्रदेश में तीन सो पांच राजकिय उद्दोगी प्रिशिक्षा संस्थान स्थान स्थापित हैं जिन में युवाओं के प्रदेश में दोग एवं सेवाचेतर के 71 व्यवसाओं में प्रिशिक्षा हे तो 1,424,440 सीटियों प्रदेश में दो हजार नवसो त्रेस निजी और प्रदेश प्रिशिक्षा संथान बीस थापित हैं जिनकी प्रिशिक्षाल च्मता 4,058,240 है उत्तर प्रदेश कोशल प्रिकास मिशन द्वारा प्रदेश के 14 से 35 वर्ष आयू वर्क के अल्प सिक्षित अधिक विरोजगार यवाओं को अल्प अवधिके निशुल्ग रोजगार परक्व्यावसाइक प्रिशिक्षित के माध्यम से लावानमित कर रोजगार से जोला जा रहा है अभी तक 8,50,000 स अधिक विवाओं को प्रिशिक्षित किया जा राज जा चुका है ता उनमें से 3,00,000 से अधिक विवाओं को प्रिशिक्षित अधिक विवाओं को प्रिशिक्षित करने का लक्ष रखा गया है चिकित्सा एवं चिकित्सा शिक्षा राष्ट्रे विकास में प्रत्येक समर्द्धी प्राप्त करते हैं समाज के प्रतेग व्यक्तिका अच्छा स्वास्त योगी सरकार की प्रातिविक्ता है तीन वर्ष पहले तक प्रदेश की स्वास्त सेवाएं ही बीमार रही हैं हमारी सरकार के प्रयासों के प्रदाम सरूप मात्र मत्तु दर में सबसे ज्यादा तीस प्रश्चत गिरावट लाने के लिए उत्तर प्रदेश को भारस सरकार की तरफ से MMR रेवार्ट से पुरस्कत किया गया है बलाक स्तर से जिला स्तर तक 104 इनसे फ्लाइटिस के इंदर स्थापित किये गए तता जापानी इनसे फ्लाइटिस वा एक्यूट इनसे फ्लाइटिस के गिरुद अभियान में तीन लाग सपचास जार लोगों को प्रशिक्षित किया गया ग्रामी लंचलों में रहने वाली जनता को अधिक से अधिक चिकित सासों बिदाएं उपलब कराना हमारी सरकार की प्रातिविक्ता है प्रदेश में टेली मेडिसिन की शुरुआत की गई है जिसके अंतरगत दूरस्त ग्रामों के रोगी मॉबाइल फोन के माद्धम से भी कंट्रोल रूम से चिकित सीय परामर्श प्राप्त कर सकते हैं प्रदेश के प्रातिविक्त स्वास्थ के दिडरों पर परत्तेक रवार को मक्मन्तियारों के स्वास्थ मेला का आयोजन की जा रहा है काशी इंदू बिश्वित जाले में महामना पंडित मदन मोहन मालवी कैंसर संस्तान लहर तारा में होमी भावा कैंसर हॉस्पिटल और बी आरडी मेडिकल कालिज गोरकपुर में सुपर स्पेशल्टी ब्लाक के रिया शील हो चुके हैं 108 EMTS ambulance सेवा के अंतरगत प्रदेश में पूर भी आवम पश्चमी क्लिस्टर में 2200 ambulance का संचालन किया जा रहा है आवम ALS ambulance सेवा की बरतमान फ्लीट में 250 ambulance का संचालन किया जा रहा है 108 EMTS ambulance सेवा के माद्धम से 140 LAG से अधिक रोगियों तथा advanced life support ambulance सेवा के माद्धम से 155,000 रोगियों को सेवा प्रदान की गई है 102 EMTS services योजना के अंतरगत 2270 EMTS की सेवाएं संचालित की जा रही है जिसके माद्धम से 370 LAG से अधिक लावारतियों को निशुलक ambulance सेवा प्रदान की जा चुकी है स्वास्त सेवाओं के रामले में उत्तर प्रदेश की तस्बीर बदली है और प्रदेश में चिक इतसा सुबिधाएं तेजी से बढ़ी है हमारी सरकार द्वारत प्रदेश में आठ नए मेडिकल कालेज हरदोई एटा प्रताबगाउ फतेपुर सिधारत नगर देवरिया गाजीपुर वा मिर्जापुर का निर्माल कार चला है तेरा नए मेडिकल कालेज पुलेंशेर बिजनावर औरया पीली भीत लखीमपुर खीरी कानपुर दिहाद ललितपुर गोंड़ा सुल्तानपुर कुशी नगर सोनबद्र कवशामभी और चंदोली सुईकत हो चुके हैं पूर पुर्दानमंती भारत नत्म सुर्गी अटलबिहारी बाजपई जी की इस म।र्थ में लखनभु में एक नए चिकित साब शुविद्धल बाणने अटलबिहारी बाजपई चिकित साब にधियाले का निर्माल कार्ए कराया जा रहा है तता किंग जार्ज चिकित साबिश विद्याले का एक सेटलाइट सेंटर बलरामपुर में स्थाप्र किया जा रहा है प्रदेश के साथ नए मेटकल कालेजों में MBBS के प्रथम बर्ष का पथन पाथन बर्तमान बर्ष में प्रारम हो गया है गोरकपुर और राइबरेली एमस में 50-50 MBBS की सीटों पर छात्रों के प्रवेश की प्रिक्रिया पूरी की जा चुकी है किंग जार चिकित साथ बिश्विद्याले लखनोव मेटकल कालेज प्रियाग राज तता मेटकल कालेज मेरट में डाइबिटिक रेटनोपैथी उप्चार सेंटर की स्थापना की जाएगी SGPGI में Advanced Diabetes and Indocrine Sciences सेंटर की स्थापना किया जाना प्रस्ताबित है आई शुमान भारत नेश्टल हेल्थ प्रोटेक्शन मिशन के अंतरगत प्रदेश में एक कहों से भी अधिक लावारतियों के परिवारों को प्रतिवर्ष पांच लाक रुपए धनराश तक की निश्विद्याप राज की चिकित सालों अभम सूची बद नेजी चिकित साल से प्रदान की जा रही है इस योजना से च्चूटे हुए पात्र लावारतियों के लिए राज सरकार दोरारा पर्ρεफ anticip से मुक् मंतरी जनारोम योजना का के लियान म्यट या जा रहा है राश्टी स्वास्ट मिशन प्रदेश सरकार के प्रयासों से संक्रामक लोगों के रो लोगियों एवं मरतकों की संख्या में बिगत दो वर्षों में निरंतर कमी आई है नफस रजीद जन्पदों में सव शाया सायोंक्त चिक्षालों की स्थापना है तू 30 कलो रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है ग्रामीर छेत्रों में चिकित साथ सो विदाएं सुदर करने के दिद्देश से सामुदाइक स्वास्त केंद्रों के भवनों तताव करलों है तू 65 कलो रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है सव शया चिकित साले में परिवर्टित किये जाने हेतू पचास कव रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है जिला पुरुष्ट था महिरा चिकित सालों में सुधार बिस्तार अवम नवीनी करने हेतू सत्र कव रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है डक्टर शामा प्रशाद मुखर जी सिविल चिकत साले लखनौ परसर में OPD एमम बाड के बिस्तार हे तू पचास लाख रुपए एमम ट्रामा सेंटर के भवन हे निर्माल हे तू बारा करोल पचास लाख रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है पदान मंतरी मातर बंदनाय वजना उत्तर प्रदेश के समस्त जनपदों में लागू है यवंजना हे तू 291 कल रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है किंग जार्ज मेटिकली उनिवश्टी हे तूll, 911 कल रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है S.G.P.G.I. हेतू 820 कलो रुपए की विवस्ता प्रस्तावित है ग्रामिल आयरुबिग्यान संस्थान साइफ़ाई हेतू 309 कलो रुपए की विवस्ता प्रस्तावित है डाक्टर राम मनोहर लोही आई रुबे ग्यान संस्थान है तो 477 कवर रुपई की व्यवस्था प्रस्थाबित है काइंसर संस्थान लखनुग के लिए 187 कवर रुपई की व्यवस्था प्रस्थाबित है असाध्य रोगों के इलाज के तु निशुल के चिकित साथ सुविदा के लिए 40 कव रुपई की विवस्था प्रस्तावित है राज के मेटकल कालेज आजमगल के लिए 96 कव रुपई की विवस्था प्रस्तावित है जिलाचिकित सालों को उच्ची करत कर मेडिकल कालिजों की इस्थापना की रोजना के अंतरगत 73 करो 86 लाख रुपए की बस्ता पस्वावी थे करशी उद्यान एवम सायकारिता रिशी और करशी राष्ट जीवन के मुख्य अधिश्ठान है रिशी दर्ष्ट में अनुसंधान वशिक्षा की संसकती है हमारी सरकार में कारभार समालने के ततकाल उपरांत परदेश के लगु एवम सीमांत किसानों के फसली जिनल का मुचन करने का निरने लिया और इस निरने का सफलता पूरवक के निरन मन किया किसानों की आए को दुगना करने के लिए किसी में आधनिक तक्नीक के प्रियोग को बहाबा दिया जा रहा है यह हुँ धान तथा मक्का खरीद की नई प्रोक्यूर्मेंट पॉलिसी लागू की गई है जिसका लाब किसानों को मिल रहा है अंतराश्टे क्रिशी कुम्ब का सफल आयोजन किया गया उतर प्रदेश किसानों को दे अनुदान का बगतान डीविटी के माद्धम से करने तथा मंडी अध्रियम में संशोधन करने वाला देश का पहला राज़ बना बर्श दोजार बीस दोजार एक्श में खादान उत्पादन का लक्ष 641,04,000,000 मीट टिक टन अवं तिलहन उत्पादन का लक्ष 13,90,000 मीट टन निर्दार इत्किया गया है बर्श 2018-19 में 581,03 मीट टिक टन लक्ष के सापेक्ष 604,15,000 मीट टिक टन खादान उत्पादन हुआ जो अब तक का सरवाधिक रिकार्ड उत्पादन आगामी वर्ष में 61,43,000,000 गुनवत्ता पूर्ण बीजों का बित्रन किये जाने का लक्ष है किसानों को परियाबत मात्रा में उर्वरकों की उप्रब्दा सुनिशित की जा रही है पदेश में उर्वरकों की कोई कमी नहीं होने दी जाए गई है आगामी वर्ष में 102,000,000,000 बित्रन का लक्ष रखा गया है कृशी श्रमिकों की कमी को देखते हुए मशीन जी करणा को बढ़ावा देने है तो अनुदान अपर करशी यंतरूप लब्द कराए जाने के लिए 1694 किस्टम हाइरिंग के अंदर तता 305 फार्म मशीन जी बेंग के स्थापना कराकर 40,606 उन्यत करशी यंतरों कानुदान पर बित्रन किया जाना पस्तामित है राश्टे करशी बाजार ई-डैम इदिन ब्रैकेट योजना के तहत किसानों को उनकी उपज का सही मुल्य दिलाने के लिए प्रदेश की सव मंडियों में 1483 करशी लाक रुपए का ब्यापार किया गया प्रदेश की 25 मंडियों को ई-डैम पोर्टल से जोड़े जाने की कारवाई की जा रही है मंडि परशद द्वारा नॉमबर 2019 तक 2363 किलो मीटर लंबाई के मारगों की मरंबत अबम नवीन ही करना का कार पूर्ण कराया जा गया बरतमान में 848 किलो मीटर लंबे मारगों का गड़ा मुप किया जाने का कार प्रगती पर है क्रशी अबम प्रवदोगिक विश्विद्याले आयोद्या के अंतरगत क्रशी महाविद्याले कैमपस आजम गवता था क्रशी है वं प्रवदोगिक विश्विद्याले कानपूर के अंतरगत क्रशी महाविद्याले कैमपस लखिंपूर खीरी में पठन पाठन का कार प्रारंब करा दिया गया है प्रदेश में क्रशी की नवीन तम जानकारी के प्रचार प्रसार है तू 20 नवीन क्रशी विग्यान केंद्रों के स्थापना किये जाने का दिना ने दिया गया है जिसमें से 14 क्रशी विग्यान केंद्रों का संचालन प्रारंब हो गया है पदेश में बागवानी के समन्मित विकास हेतु समन्मित बागवानी विकास मिशन राश्ट्री कृषी विकास योजना पुधानमंती कृषी सिचाई योजना के उप घटक पर ड्राप मोर क्राप माइक्रो इरिगेशन और शदिया पौध मिशन बुंदेल खंड एवं विकास के साथ ही कर्षकों को उनके उत्पात का उचित मूले दिलाने रोजगार एवं मूल संबर्धन में साहिक सिद्ध होगी गन्ना विकास एवं चीनी उद्योग प्रदेश सरकार द्वारा च्छ्यालिस लाख बीस हजार गन्ना किसानों को च्छ्यासी हजार साथ सो कवर रुपए के गन्ना मूल का वगतान कराया गया है विकद दो वर्षों में 552 लाख टन गन्ने की प्राई करते हुए साथ लाख 26 जा टन चीनी का उत्पादन किया जा चुका है प्रदेश में स्थापित कुल 50 आसबनियों द्वारा इस बर्ष के माह दिसंबर 2019 तक 50 करो 54 लाख लीटर एथनॉल की आपूर्थ की जा चुकी है राज्य सरकार द्वारा पिराई सत्थ 2019 बीस है तो अगेती प्रजाती गन्ने का मूल्य 325 रुपए सामाने प्रजाती गन्ने का मूल्य 315 रुपए अवं असुईकर प्रजाती गन्ने का मूल्य 310 रुपए प्रतिकुंटल निर्धारित किया गया है गन्ना किया पूर्ति समस्या के दर्ष्टिकत चीनी मिल रमाला बागपत की पिराई छमता दोजार साथ सो पचास से बलाकर पांच जार टी सीडी की वही तता इसके साथ 27 मेगावाट का जेन सहित लगाया गया जिसका लोकारपा चार नॉमबर 2019 को किया जा चुका है मयुद्दीन मेरक्स चीनी मिल की पिराई छमता पच्छ सो टी सीडी से बलाकर 35 ती सीडी की की गई इसे 5000 टी सीडी तक बलाया जा सकता है सहिकारी चीनी मिल इस ने रोड बिजनवर में 40 के लपीडी और सहिकारी चीनी मिल सठियाव आजम गर में 30 के लपीडी छमता की दो नई जिस्टरियां लगाई गई हैं बंदपली चीनी मिल पिप्राइज और गोरकपूर एवं मुंडेरवाबस्ती के इस्थान पर 5000 TCD की दो नई चीनी मिलें और 27 मेगाबाट छमता की बिजनी उत्पादर सहित की स्थापना की गई है ग्राम विकास एवं पंचायती राज पुदानमंती आवास योजना ग्रामीट के अंतरगत 13 अगामी वर्ष में पंच लाग आवासों के निर्माल का लक्ष रखा गया है जिसके लिए 6,240 करलों रुपए की विवस्ता प्रस्तावित है स्वच बारत मिशन ग्रामीर के अंतरगत 2,660 लाग परिवारों के लिए शोचाले निर्माल के साथ प्रदेश ने देश में प्रसम इस्थान प्राप्त किया है योजना अंतरगत आगामी बर्ष में ग्राम पंचायतों में ठोस तरण अप्जिष्ट प्रबंधन कारियों के साथ सामुदाइक शवचाले कांप्लेक्स का निर्माल कराने जाने का निर्माल ने लिया गया है योजना हेतु पाँच हजार साथ सो एक क्यामी करलो रुपए की विवस्था प्रस्तावित है मन लेगा योजना अंतरगत बर्तमान में बीस नमबर दोजार उननिस तक चौदा करलो 69 लाख मानब दिवस रोजगार के अवसर सरजित किये गए है आगामी बर्ष में 35 करलो मानब दिवस रोजगार सरजित का लक्ष है योजना हेतु चार अजार आठ सो करलो रुपए की विवस्था प्रस्तावित है पहली बार बंटंगिया मुसार कोल अवम थारू जन्जाट के अलतिस बंग्रामों को राजे सुग्राम गोशित किया गया जिससे पंछेत्रों में पसेहिं गाउं के गरीमों को आवास चिकित्सा शिक्षा सलक बिजली अवम राशनकार आदि मूलगूत सुविदाएं मिल सकी शामा परशाद मुखर जी रूर्वन मिशन के अंतरगत परदेश में तीन चलों में कुल 19 क्रस्टर चैनित किये गए हैं योजना हेत्व आगामी बर्ष में लगबग 175 कल रुपए की वस्ता प्रस्ता भी थै मुख्यमंत्री आवास योजना ग्रामील में 50,740 लावारतियों को लावानमित कराया जा रहा है जिन में मुसर बंटंगिया तता थारू जनजाति के परिवारों को प्रात्विक्ता पर आवास उपलब कराया जा रहे हैं अगामी बर्ष में योजना हेत्व 379 करोल रुपए की वेवस्ता प्रस्ता भी थै पधानमंति ग्राम सालक योजना हेत्व 11357 करोल रुपए की व्रस्ता प्रस्ता भीत है बुंदेल खंड बिंद छेत्र तथा गुलता प्रभावित ग्रामों में पाइप पेजल योजना के हैतू तीन हजार तीन सो कलो रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है। ग्रामील खेत्रों में चंदर शेकर आजाद ग्रामील विकास सचवाले की स्थापना की योजना है तू तीन कलो रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है। जल शक्ति एवम नमामी गंगे तता ग्रामील जलापूर्ती सिचाई विवस्था को प्रभावी समन्बै एवम अनुशमल के माध्धम से सूदल किये जाने घेतु सचाई एवम जल संसादन से चाई यांत्रिक परती भूमी विकास तता बाड़नी अंतर विवागों को शास लहेतु शासन इस तर पर नमामी गंगे तता ग्रामील जलापूर्ती विवाग का गठन किया गया है कि इन सरकार दोरा छेजार करदोर रुपए की लागत वाली अटल भूजल योजना प्रारंब की जा रही है इस योजना का उद्देश उत्तर प्रदेश सहित साथ राज् किरियानमेन कराएगी बर्तबान भर्ष में 14 सिचाई परियोजनाओं को पूर्ण करने का लक्ष है इसमें अर्जुन सायक परियोजना सरीव नहर राष्ट्रे परियोजना तता मध्य गंगा दुतिय चनल परियोजना प्रमुख हैं बर्षों से अधूरी पली बांड सागर पहुझ बांड पत्रई बांड पहाड़ी बांड लहचुरा बांड गुंटा बांड मौदहा बांड तथा जम्रार बांड हादी परियोजनाओं को बर्तबान सरकार ने पूरा किया इन परियोजनाओं के पूर्ण होने से 2,66,000 हेक्टेर सिंचन चम्ता में बर्धी हुई इससे लाखों किसानों को लावानबित किया गया बुंदेल खंड में 8,384 खेत तालावों का निर्माल कराया गया तता 6,000 से अधिक खेत तालावों का निर्माल और कराया जाएगा आगामी वर्ष में चार परियोजनाओं उत्तर पदेश वाटर सेक्टर री स्ट्रक्चरिंग परियोजना कच नौदा बांध परियोजना भौरट बांध परियोजना तता उमरहट पंप नहर परियोजना को पूर्ण करने का लक्ष रखा गया है मद्द गंगा दुतिय intenator परियोजना से एक लाख ह्यालिस हजार हेक्टेर तका अरजुन साइक नहर परियोजना से चवालिस हजार हेक्टेर सिंचन छंपता सरजित होगी सरीयु नहर परयुजना हेतु 1544 कra Walo रुपय इतु 1535 कॉरुजद हेतु 1554 कॉरल रुपय मद्ध्यगंगा नहर 990 तता अर्ज४जण क्रियोजद्य कॉरुजद कॉरु条ья। 255 कॉरुजद क्रियोजना की विवस्ता परस्तावित है। बाढ़नी अंतरव जल निकासि परयोजनाों हे थे नवसोची है निचल्क बोरिंग योजना मत्यम गहरे निशुल्क नल्कूप योजना तथा गहरी बोरिंग योजना को समय कित रूप से मुक्यमंतरी लग्शुचाही योजना के नाम से रियान्वित किया जाने ये तू 216 कवर रुपय की देवस्था पस्तावित है प्रदेश में बढ़ती हुई जन संख्या के बवश्च की जल आवशक्ताओं की पूर्ती है तू एक हेक्टेर से पांच हेक्टेर के तालावों को पुरर मिक्सित करने की आवशक्ता के दृष्टिकत वर्षा जल संचैन के लिए 48 कवर रुपय की वस्था पस्तावित है प्रदान मंतिक करशी सिचाई योजना के घटक हर खेत को पानी के अंतरगत प्रदेश के 18 जनपनों के 69 विकास खंडों में जिन में 750 मिली मीटर से अधिक परशा होती है में बोरिंग योजनाओं वे 50 कवर रुपय की वस्था पस्तावित है उर्जा अवम अतरिक उर्जा बर्तवान सरकार ने विद्दुत छेत्र में पुराने मित्कों को तोड़ा है जिला मुख्यालों को 24 गंटे तैसील मुख्यालों को 20 गंटे पता ग्राम इस्तर पर 16 से 18 गंटे बिज्दी देनी की स्विवस्ता की गई है गत दो वर्षों में सवभाग गयवम अन्य योजनाओं के अंतरगत प्रदेश पे लगवग एक करो 24 लाग घरों को विद्दुत से योजन निरगत कर समस्त 75 जनपनों को लक्ष के अनुरूप निरधारिस समय में संदर्थ कर दिया गया है पंडित दियालूप पाध्याए ग्राम जोती योजनाबा ग्रामिल विद्दुति करन की अन्य योजनाओं के अंतरगत माँ अप्रेल 2017 से अब तक एक लाख 21324 मजनों को विद्दुति करत किया गया है लक्ष के सापेक्ष विद्दुति करत किया जाने है तू कोई मजराशेश नहीं सही ओजनों के शत प्रश्चत मीटरिंग कराई जा रही है पदेश के 47 शहरों में वर्ष 2022 तक 40 लाख स्मार्ट मीटर लगाए जाएंगे बर्तमान में विद्दुत बितना निगमों के मुख्याले इस्थित महानगरों में स्मार्ट मीटर लगाए जा रहे है जन्मरी 2020 तक लगवग 9 लाख से स्मार्ट मीटर इस्थापित किये जा चुके है इन मीटरों की इस थापना से बिलिंग चमता में लगवग 5-7 प्रश्यत की ब्रदी पर लक्षित होगी पदेश में बिगत दो वर्षों में बिद्दुत आपूर्टी में रिकार्ड ब्रदी हुई है जिसके फलसरूप 2,8 लाख उबोकताओं को बिद्दुत आपूर्टी सुनिशित की जा रही है गत वर्ष में गत वर्ष के 20,000,62 मेगाबाट के साप एक्ष बर्तमान बिद्दी वर्ष में 21,632 मेगाबाट पीक मांग की आपूर्टी की गई बर्तमान बर्ष में शेयरों तो गाउं में बिद्दुत आपूर्टी है तो लगवग 22,922 मेगाबाट बिद्दुत की उपलब्दता है जो मांग के अनुरूप परियार्थ है आगामी बर्षों में तो अनुरूप बढाया जा भी जा रहा है बर्तमान में परदेश्क में सार्विनिक छेतर की बिद्दुत उत्पादन च्छम्ता पाँच हजार आठ सो मेगाबाट है जिसको बढ़ाते हुए मांग के अनुरूप भविष में परदेश्वासियों को स लगवग 2020 से 2022 के मद्ध उत्पादन प्रादम होगा इसके अत्रिक्त बविष में लगवग 3000 मेगाबाट का उत्पादन सयोक्त उपक्रम के माध्धम से प्राप्थ होना संभावित है सवर उर्जा में से बद्ध उत्पादन में निजी भागिदारी को बढ़ावा और निजी निवेश को आकरशित किये जाने के उत्देश से सवर उर्जा नीती 2017 किरियान्वित की गई है इस नीती के अंतरगत वर्ज दो हजार बाइस तक दस हजार साथ सो मेगावाट च्छमता की सवर उत्पादन का लक्ष निजी धारित किया गया है मुंदेल खंड छेतर में सवर बिद्दूत परियोजना को बहावा देने दिये जाने के उत्देश से चार हजार मेगावाट सवर उर्जा उत्पादन के लिए ग्रीन इनरजी कोरिडोर का निर्माद कराए जाने का निरने लिया गया है प्रदेश में अब तक कुल 949 मेगावाट छंपता की यूटिलिटी स्केल सवर बिद्दूत परियोजनाय स्थापित की गई है प्रदेश सरकार द्वारा ग्रिट संयोजत सोलर रूफ टाप के अंतरगत निजी आवासों में नेट मीटरिंग विवस्ता के माद्धम से प्लांट की स्थापना पर 15,000 रुपए प्रती किलोवाट अधिक्तम 30,000 रुपए प्रती उभोगता ये तु अनुदान दिया जा आए अब तक 225 मेगाबाट छंता के रूफ टाप सोलर संयत्रों की स्थापना की जा चुकी है जैग उर्जा उद्दम प्रोटसान कारकम के अंतरगत बायो डीजल बायो एथनाल मेथनाल बायो गैस बायो सीनजी उत्पादन इत्यादी परियोजनाओं को प्रोटसान द्यालो में 2727 सोलर आरो वाटर संयत्रों की स्थापना कराई गई है पंडित दीन द्यालो पाद्याय सोलर स्ट्रीट लाइट योजना में विकास खंड के एक या दो ग्रामील बाजारों में सामुदाइक प्रकाश की विस्था सोलर स्ट्रीट लाइट संयत्रों से कराई ज सुल्क 25,000 रुपए से घटा कर 5,000 रुपए किया गया तता दिब्यांग जन्हेतु भवनों के आवंटन में तीन परश्यद आरक्षन को बढ़ा कर 5 परश्यद किया गया सब के लिए आवास योजना के अंतरगत प्रदेश के विकास प्रादिकरणों विशेश छेतर विकास तता उत्तर प्रेश आवास अवंबिकास परश्यद द्वारा नगरी छेत में आवासी अवश्कता की बड़ी हुई बंक को लगातार पूर्ण किया जाने का लक्ष है दुर्बलाय बर्क के लिए मार्च 2021 तक 4 लाख बवनों के निर्माल का लक्ष है लखनोग गाजिया बा परियोजना की लागत 11,076 कलो रुपए अनमोदित की गई है परियोजना की कुल लंबाई 32 किलो मीटर है कानपूर मेट्रो पर कार प्रारंब हो चुका है परियोजना है तो 358 कलो रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है आगरा मेट्रो रेल परियोजना भारत सरकार आगस से अनमोधित की गई है परियोजना की कुल लंबाई 29 किलो मीटर है परियोजना हेतु 286 कलोव रुपए की विवस्था प्रस्ताबित है गोरक पुर्ततान ने शहरों के लिए मेट्रो रेल हेतु प्रस्ताप तैयार किये जा रहे हैं जिसके लिए 200 कलोव रुपए की वि नमामि गंगे परियोजना की AMतरिगत 55 शीवरेट परियोजना एं प्रारंब की गई है जिन में से 12 प्रियोजना हें पूर्ण हो चुकी हैं गंगा नबी के किनारे 12 परियोजनाओं की अंतर गातों के निर्माद़ाँ है इन में 26 घातों का कारपूर्ण कर लिया गया है अमरत योजना के अंतरगत प्रारब से अब तक पेजल की 158 एवम सीवरेज की 228 पर योजनाय निर्माना दीन है पेजल के 4,98,798 से योजनवा सीवरेज के 4,20,716 से योजन दिये जा चुके हैं लखनव, प्रियाग, राज, आगरा, गाजियाबाद, कानपुर, गोरकपुर, वारानसी, मतुरा, अवम, शाजानपुर में इलेक्ट्रिक बसों के संचालन का निरने लिया गया है उत्तर प्रदेश इलेक्ट्रिक बाहन मैनुफेक्चरिंग नीती 2019 का प्रख्यापन किया गया है प्रदेश में 700 से अधिक इलेक्ट्रिक बसों की विवस्ता की जा रही है स्वच्च बारत मिशन के अंतरगत प्रदेश के सभी 75 जनपद O.D.F गोशित हो चुके हैं स्मार्ट सिटी मिशन के अंतरगत प्रदेश के दस शहरों लखनव, कानपूर, प्रियागराज, बारानसी, आगरा, साहरनपूर, बरेली, जहांसी, मुरादाबाद, तता अलिगव में लगबग 20,000 कव रुपए की परियुजनाओं का किरियान बेन किया जा रहा है कें सरकार द्वारा सचैनित, दस नगर निगमों के अतरिक्त, शेश, साथ, नगर निगम, मेरट, गाजियाबाद, आयोध्या, फिरोजाबाद, गोरकपुर, मत्रा बरंदाबन, आवम शाजानपूर को राज इस्मार्ट सिटी के रूप में विक्सित किया जाने का निर्ण कराया गया, आपरेशन शिक्षा काया कल्प के माद्धम से 91,236 स्कूलों में बेहतर सुविदाएं दिये जाने का कारिक्या जा रहा है, 15,000 प्रात्मिक विर्द्यानों को अंग्रेजी माद्धम में परिवर्तित किया गया है, बर्तमान शेक्षिक सत्र में लगवग एक और लाग शात शात नहाँ को नेश्यलक पाट्थि पॉस्तके अबम कारिक्या है, बित्रित कराये जाने का लक्षए, प्रदेश के प्रात्मिक अबम उच्छित, प्रात्मिक इस्तर पर इस्कूली शिक्षा हुनने,一次 समक्र शिक्षा अभिएन का किरियान बहन प्राइश सरोका ग्रहन करने वाले विद्यार्थियों से ली जाने वाली फीस को विद्यमित करने के लिए उत्तर प्रदेश स्वतंतर विद्याले शुल्क विद्यमन विद्यक 2018 लागू किया गया है बेटी बचाव बेटी प्रहाओ योजना के अंतरगत सव टापर चात्राओं सव टापर अनसूचित जाती अनसूचित जन जाती चात्राओं तता डिप्लोबा सेक्टर की प्रवेश परिक्षा में प्रवेश लेने वाले तीन सो टापर चात चाताओं को लैपकाप दिया गया राज्किय मादमिक बित्यालों में अध्यापकों का चैन उत्तर पदेश लोग सेवा आयोग प्रियाग राज के माध्धम से करने की निवहीन विवस्ता की गई है ता चैन में लिखित परिक्षा की विवस्ता को जोला गया है पार दर्शता अवे निश्पक्षता के लिए साक्षाथकार की प्रक्रिया समाप्त कर दीए साहेक अध्यापक के 10,000 708 पदों पर भरती है तो लिखित परिक्षा संपन हो चुकी है प्रवक्ता के 3,794 पदों पर भरती प्रक्रिया दीन है तदा अतिशीक्र बिद्यालों में साहेक अध्यापक उपलब्द होंगे अशास किये साहेता प्राप्त अध्यापकों के रिक्त पदों पर पारदर्शी दिश्पक्ष एवं तुरित चैन हित्व उत्तरपदेश माद्विक शिक्षा सेवा चैन आयोग प्राइग राज का पुनल गठन किया गया है चैन बोर्ड द्वारा 7,480 साहेक अध्यापक 1290 प्रवक्ता के पदों पर चैन हित्व लिखित परिक्षा कराई गई है इसके अध्रिक्त आयोग त्वारा 314 प्रवक्ता अब हम 1370 साहेक प्रद्यापकों के परदाम गोशित किये गए उच्छे शिक्षा के चेत्र में आधार बूत्सों बिदाओं के विकास के लिए राश्ट्य उच्छितर शिक्षा अभियां के अंतरगत 111 को रुपए की वश्था प्रस्ता भी था है राजी बिश्विद्यालों में साहेक प्रोफेसर एसोसियेट प्रोफेसर तथा प्रोफेसर के रिक्षपदों पर चैन हेतु कारवाई प्रानम कर दी गई है राजी बिश्विद्यालों में रिक्षपदों के साहब एक्ष मान दे के अधार पर सेवाने बिश्च्छों से शिक्षणल कार लिए जाने हेतु शास्नादेश निर्गत किया जा चुका है लोग निर्माव ग्रामी मारगों के निर्माव 24 आवम सुद्रहन करने हेतु 2350 क्रूल रुपए तथा राज सलक निधी हेतु 1500 क्रूल रुपए की विश्था परस्ताबित है प्रदेश में लगवक तो लाग 31,000 क्रूमीटर लंबाई का मारग नेट्वर्क लोग निर्माव ग्राग के अधीन है मारगों के अन्रुक्षणल हेतु 3524 क्रूल रुपए की विश्था परस्ताबित है विश्षवएंग के कि साहिता से परस्ताबित उत्तरपदेश को रोड नेट्वर्क परियुजना के अंतरगत मारग निर्माल कारियों हेतु 830 क्रूल रुपए की विश्था परस्ताबित है एश्षवएंग की साहिता से परस्ताबित उत्तरपदेश मुख्य जिला विकास परियुजना के अंतरगत मारग निर्माल हेतु 755 क्रूल रुपए की दिवस्ता परस्ताबित है जनपन बदुरा में गोवर्दन परिक्रबा मारग की वाय परिदी में सर्विस रोट के मिनिर्माल का निर्मन लिख किया गया है पूरवांचल रवांचल रवांब बुंदेल खंड चेत्रों के विकास को और गती प्रदान करने के उद्देश से बिशेष छेत्र कार्प्रम के अंतरगत पूरवांचल निदी ये तो 300 कल रुपए तता बुंदेल खंड निदी के लिए 210 कल रुपए की वस्ता परिदेश के में मार्ग दुर्गटनाओं में कमी लाने के लिए दुर्गटना बाहुल छेत्रों में चिंदित ब्लेक इस्प रुपए तता बूम या ध्यापित ये तो 124 कल रुपए की विवस्ता परस्ताबित है के अंद्रिय मार्ग में दी योजना के अंतरगत मार्वों के निर्माना चौली करना है और हम सुदरी करना को पूर्ण करने ये तो 2080 कल रुपए की विवस्ता परस्ताबित है शेरों म चोड़े हैं को कम से कम दो तता अधिक यातायाद धनत तुबाले मारगों को यातायाद की आवशक्ता के अनुसार दो लेन विद पेवड शोल्डर अतवा चार लेन चोला किया जाना प्रस्ताबित है तो लोके निर्माल है तो दो हजार पांस उनतिस कलो रुपए की ववस्त प्रस्ताबित है जनपत कौशांबी परिटन स्थलको जनपत प्रियाग राज मुख्या लेवाया एरपोर्ट से फोर्ड लेन से जो ने है तो भूमिकाद घ्यान किया जाएगा नयाय हमारी सरकार आम जनता को तुरित नयाय दिलाने के लिए प्रतिबद्ध है इसे तो सरका इस हेत्व हमारी सरकार ने लिदि बिदिक बादों के फुरित निप्टारे हेत्व नयायलों में ट्रिबुनल्स की स्थापना की गई है और नया इधीशों की नियुक्तियां की गई है प्रदेश में 500 प्रोटेक्शन आफ चिल्डेन फ्रम सेक्सूल ओफेंस एक्ट के अध सुचित जाती सुचित जाती अत्याचार निवारा अधिरियम के 25 कोट तथा 13 कामर्शिल कोट्स की स्थापना कराई गई है निर्वाचे सांसदों विदायकों के लंबित अप्रादिक बादों के लिए एक स्पेशल कोट का गठन किया गया है 24 इस्थाई लोक अदालत तथ 75 मोटर एक्सिडेंट क्लेम ट्रिबूनल इस्थापित किये गए है माननी है उच्च नियाले इलाबाद तो मल्टी रेविल पार्किंट तथा कान्फरेंस रूम के निर्माल की होजना सुखित की गई है माननी है उच्च नियाले इलाबाद में 20 कोट रूम तथा 30 अधिवक प्रक्ताओं के लिए 49 चेंबर्स एवन दो बड़े आल निर्मित किये गए हैं सिविल जट जूनियर डिवीजन के 610 पदों पर तता उच्च नियाले में निर्माल कारियों तता मशीनिये साथ सज्जाए मों क्रणों के क्रहे है तो 533 कलो रूपए की विवस्था प्रस्ता ब test है मनन्यच नियाले के नियाय मूरती के लिए Phantom के निर्माल है तो ऑक्राकिश के 1050 कलो रूपए की विवस्था प्रस्ता प्रस्ता बित ःए प्रदेश के अधिनस्त नियालों की सुरक्षा है तु सी सी टीवी कैमरा एवम अन्य सुरक्षा उपकरना है तु 75 कल रुपए की वस्तापस्ता भी थाए उत्तर प्रदेश अधिवक्ता कल्यालन निदी से सम्मंदित कल्यालकारी श्टांपों की विक्री की शुद्ध है तु 10 कल रुपए की बेस्तापस्ता भी थाए तु 25 रुपए की वस्तापस्ता भी थाए और जनता को तुरित न आज जलाने की दिशा में हमारी सरकार दौरा किये गए और किये जा रहे अथक और सफ़ल प्रियासों से प्रदेश में कानून डिवस्ता के प्रती करते हुए मैं कहना चाहूंगा कि भय के सबतर्ट बंद तोड़कर कि भय के सबतर्ट बंद तोलकर जनता को विश्वास दिया है रोकी अपरा दोकी आधी जन्जन को अहसास दिया है ब्रश्टाचारी आतंकित हैं योगी की सरकार में स्वच्छ पारदर्शी शासन का हमने सब कि भय के सबतर्ट बंद तोलकर जनता को विश्वास दिया है रोकी अपरा दोकी आधी जन्जन को अहसास दिया है ब्रश्टाचारी आतंकित हैं योगी की सरकार में स्वच्छ पारदर्शी शासन का हमने सबतर्यास दिया है खाद देवम रसद मूले समर्थन योजना के अंतरगात रभी विप्रन बर्श 2019 पीस में 6,796 क्रे के अंदर इस्थापित कर 37,000,00 में ट्रिक टन गेहूं का रिकार्ड खरीद की गई ब्यापक क्रशी हित का ध्यान में रखकर गेहूं करे की अबदी को बिस्तारित कर दिनांग 25 जून 2019 तक गेहूं करे का कार्ड दिया किया गया है जिससे साथ लाग तिरांग 53,414 किसान लावामित हुए और 6,889 क्रोड रुपए का भुक्तान सीधे किसानों के खातों में किया गया खरीफ विपनन वर्ष 2019-2020 के अंतरगत धान प्रेका कार संपूर्ण प्रदेश के प्रारंब हो चुका है जो माह फरवरी 2020 तक चलेगा इस वर्ष बारत सरकार द्वारा धान कामन का समर्थन मूल 1815 रुपए प्रतिकुंटल और धान ग्रेड एका समर्थन मूल 1835 रुपए प्रतिकुंटल निर्धारित किया गया है उतराई च्छनाई की बद में 20 रुपए प्रतिक उन्टल करश्कों को अतरिक रूप में दिये जाएंगे 3,799 एक रेके अंदरों बादम से अभी तक 53,15,000 मीट्रिक टन दान खरीद की जा चुकी है जिससे 6,58,041 किसान लाबान बित हुए है तता 8,966 को रुपए का भुक्तान सीधे किसानों के खात्व में किया गया है पशुपालन दुख्द विकार आई वंबतस गोवंच संदक्षन हमारी सांस्कृतिक परंपरा है सम्भिधान का नीति निदेशक तत्तु भी है बश्द 2018-2019 में परदेश में दुख दुथ पादन 305,050,00 मीट्रिक टन रहा बश्द 2019-2020 में दुख दुथ पादन का लक्ष 340,050,00 मीट्रिक टन रखा गया है अक्टूबर 2019 तक 175,050,00 मीट्रिक टन दूद का उत्पादन हुआ है परदेश के 18 मंडलों में ग्रामीला और क्रचाहरी चेत्रों को मिलाकर 4900 अधिक गो आश्रा इस्थलों में लगवक 4,050,00 संदक्षित किये वे हैं मुक्यमंत्री सभागिता योजना अंतरगत 46,000 से अधिक गोवंश को इच्छुप पश्पालकों कोई सुपूर्दगी में दिया गया है राश्ट्रे पशु रोग नियंतर कारकम के अंतरगत खुर्पका, मुपका, एवम लोसिस रोग नियंतर ये तो एक्शन प्लान तयार कर भारत सरकार को प्रेशित किया गया है जिसका लक्ष वर्ष 2030 तक प्रदेश का को खुर्पका, मुपका, रोग से मुक्त कराया जाना है आपकी इच्छा का नुसारी है दुख्द विवसाय है, ऐसा विवसाय है जो ग्रामील 76 विशेश रूप में से अनसूचित जाती अन्य पिशला बर्ग आवम समाच के निर्वल भूमहीन मचदूर बेरोज़गारों है तो आज इविका का महत्रपों शोत है बर्ष दोजार अक्षारा उन्निस में कारफ साथ हजार दोसो त्यान्वे सहिकारी दुख समितियों के मादधम से तीन लाग एकत्यस हजार लीटर पर दिन दूद का उपारजन कर एक लाग तैत्र हजार लीटर पर दिन नगरिय दूद विक्री किया जगया बर्टबान बर्ष में कारफ 6,968 सहिकारी दुख समितियों के मादधम से दो लाग 26,000 लीटर पर दिन दूद का उपारजन कर एक लाग 88,000 लीटर पर दिन नगरिय दूद विक्रे किया जा रहा है आगामी बर्ष में ग्राम पंचायतों के स्वामित वाले 5,000 लीटर सामधाइक तालाओं का दस बर्ष ये पट्टा आवंटन वा समस्त शोतों से 295 कुल मतध से 20 उत्पादान रवं मतध से 20 बित्रन का लक्ष पस्तावित है आगामी बर्ष में एक लाग 93,000 मतध से पालकों को निशुल्क प्रीमियम फर बच्वा दुरगटना वीमा योजना से अच्छा जित किया जाने का लक्ष है आवास बिहीम एक हजार मतध से पालक परिवारों को एक लाग 20,000 रुपए प्रती आवास की दर से निशुल्क आवास की सुविदा उकलत कराए जाने का लक्ष है परिटन संस्कृति एवम धर्मार्थकार उत्तर प्रिश में बच्व दोजार अठारा में 28 करोल 88 लाग से अधिक परिटक आए जिन में भारती परिटकों की संख्या 28 करोल 50 लाग वम विदेशी परिटकों की संख्या 37 लाग 80 जार है बच्व 2019 में महा जुलाई तक 49 करोल 80 लाग परिटक आएं जिन में भारती परिटकों की संख्या 49 करोल 49 लाग विदेशी परिटकों की संख्या 37 लाग 78 जार है अयोद्या में दीपोत्सों का आयोजन 26 अक्टूबर 2019 को कुनाप किया गया तदाइस अवसर पर 4 लाग 4 हजार 26 से अधिक दीप जलाए गए यह नयक नया की इर्थिमान था इसे गिनीज बुकाब दबर्ट रिकार्ट ने संख्या गया आयोर्ण डाय द्या में और युड क्रिकाब मैं ऑच्चस तरी पर्टन का वस्थापना सुब्दाउ के विकास है20 कलर रुप की विवस्था परस्थाभी थयह अयुद्या में तोलसी इसमारक भवन के सुद्रहरिकां येतु 10 क्रलों रुपए की विवस्ता प्रस्तावित है जन्दपत 12 असी में सांस्कृतिक केंद की स्थापना के लिए 180 क्रलों रुपए की विवस्ता प्रस्तावित है उत्तर प्रदेश परेटन नीट 2018 के अंतरगत परेटन छेत्र हेतु 18311 क्रलों रुपए के निवेश हेतु प्राप्त 212 प्रस्तावों के सापेक्ष एक सो पांच पंजीकन प्रमालपत निवेशकों को जारी किये जारत जचुके हैं नीट अंतरगत परेटन रिकाईयों को प्रोत्सान है तो 50 को रुपए की वस्ता प्रस्तावित है प्रदेश के सांस्कृति के एवं प्राचीन धरवनों को संदक्षित किये जाने के उद्देश से जन्पधापों में गर्मुक्तेश और छेत के विकास गोरकपूर में राम प्राचीन संस्कृति संपधा के बिखरे पले अव शेशों को प्रकाश में लाने अवं भावी के लिए उन्हें संदक्षित करने अवं पुरातात्तिक महत्त्य के इस्थलों से इसमारकों अवं पुरावे शेशों को सर्वेक्ष्णल प्राचीन इसमारकों के जिनों अधा आईवम परिरक्षन पुरातत्तिक महत्युके इस्थलों का उत्खरन आदिक कार किये जा रहे हैं जन्पत गोरकपुर में आदुरिक प्रेक्षागरेका निर्बाल कबीर अकादमी की अस्थापना जन्पत गोरकपुर में इमलिया कोडर वाई इसके आसपास थारू जन्जात की संस्क्रित के संदक्षन है तू संग्राले की स्थापना राम दीला मैदानों की चार दीवारियों का निर्माल गुरु गोरकषनात शोद पीड की स्थापना पंडि सूरकांत त्रिपाटी निराला जी की जन्मिस्थली गरकोला उन्नाव में बिशाल इस्थी भवन उस्तकाला एवं अन निर्माल कार कराए जा रहे है जन्मद घोरकफूर के रहां गलताल में वाटर स्पोर्ट के वी कासेतू 25 रूपाए की वथाप्रस्था भी थाए शिरीख शी ओशुन आत्री पान मंदिर व्सक कर्णा योजना हे थू 200 क रूपाए की वथा प्रस्ताभी थाया राशी हिंदु बिश्विड डाले के अंतरगाथ 12 बिज्ञान के लिएन निर्माल हेथ 18 कोल रुपय की विस्ता पर इस ताबीत है आध़ आपकोल रुपय एवहम सुन्दु दर्शन यातरा हैं जाथ 10 लाख रुपय की विस्ता पर इस ताबीत है ज़ाता डिनानौ 9 अगस्ट 2018 को ब्रख्षा रोपर महाकुम्म में एक ही दिन में बाइस को लोग उन्साट लाग पौदो का रोपर किया गया 9 अगस्ट 2019 को प्रियाग राज में एक ही इस्तल पर एक ही दिन राजमे बागों की संक्या वर्ष 2014 के 117 से बलकर वर्ष 2018 में 173 हो गई है वर्ष 2030 तक बना बना अब ब्रक्षा बना पंद्रा प्रश्चत तक किये जाने का लक्ष है जिसके लिए बिविन्न ब्रक्षा रोपल योजनाओं में सलक प्रेलवे लाइन तता क्रश्कों की निजी ब्रक्षा ब्रक्षा रोपल कराने का कार योजना है बनने जीव संदक्षनल की दिशा में नई तकनीक के प्रियोग से है तूँ आई आई टी कानपुर को तकनीकी पार्टनर चिंदित किया गया है दुद्वा टाइगर्स रिजर्ब में एम इस्ट्राइप्स एप के माद् से स्मार्ट पर टोलिंग प्रारंब की गई है परियाबन को स्वस्थ बनाने के उद्देश से राज सरकार द्वारा वालिथिन के निर्माल एम उपयोग पर पूल प्रतिबंद लगाया गया प्रदेश के प्रवक्ष शहरों में प्रभावी प्रदूशनल नियंतल के उद् प्रदेश पहले MSME के छेतर में एक समरद प्रदेश के रूप में जाना जाता था बरतमान सरकार ने ODP जैसी योजना लाकर परफ़कर द्वोगों को नहीं उर्जा प्रदान की है योजना है तो 250 पर रुपए की रस्ता प्रताबित है उत्तर प्रदेश सूख्ष में लगू एवं मद्यम उद्वत था विजे रियाद प्रोथसान नीती 2017 प्रख्यापित की गई है प्रदेश के शेरी एवं ग्रामी चेतरों के पारबपरिक कारीगरों जैसे बधाई दरजी टोकरी बुनकर नाई सुनार लोहार कुमार दी पारबपरिक हस्त शिल्पियों की कलाओं के प्रोथसान है तो बिश शुकर्मा श्रम सम्मान योजना प्लागू है खादी एवं गराम उद्वत प्रदेश में मुक्र मंत्री गराम उद्वत रोजगार योजना संचालित है जिसके अंतरगत 16,000 लोगों को रोजगार उ समचित विकास एवं सोरोजगार के अफसर उपलब्द कराए जाने है तो खादी एवं गराम उद्वत विकास एवं सतत सोरोजगार प्रोथसान नीती 2017 गटित की गई है योजना में एक गराम उद्वत समाधान सेल स्थापित किया जा चुका है जिसमें उद्वन्यों की साओं का निराकर्ण प्रतात्काली कुरूब से किया जा जा रहा है हद करगा एवं बस्त्रोदोग क्रिशी छेत के बार हद करगा उद्वत उत्तर प्रदेश का सरवाधिक रोजगार उपलब्द कराने वाला विकेंद्री कर पुपीर उद्वत प्रदेश में लगवग एक लाग 91,000 हद करगा बुनकर एवं लगवग 80,000 हद कर गए हैं प्रदेश में दो लाग 58,000 पावर लूम एवं लगवग 5,50,000 पावर लूम बुनकर हैं आगामी बर्ष में बस्त्रोदोग के छेत में 25,000 बुनकरों के रोजगार सरजन का लक्ष रखा गया है समाज कर लिया बंदाबस्ता किसान पेंशन योजना है तू 1469 कल रुपए की वरस्ता परस्तावित है राष्टर परिवारिक लाव योजना के इनतरगत 500 कल रुपई की वरस्ता परस्तावित है प्रदेश में गरीबी रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले सभी वर्गों के परिवारों के पुत्रियों की शादी है तू अनुचिन जात्यों के बालक बालिकाओं के शेक्षिक विकास ऐवं मुथ्थान के लिए प्रदेश में चारामिर राज की आश्रब पद्दती विध्याले संचालित किये जा रहे हैं पिशले बर्क के छाट-छाटनाओं है तुशाट प्रती योजनाओं के अंतरगत 1375 कवर रुपए की वस्तापरस्ताबित है दिब्यांग जन कल्यांग दिब्यांग पेंशन योजना के अंतरगत 500 रुपए प्रति महाप्रति लावारती की दर से पेंशन की दिये जाने है बच्चों के पालन पोर्शन है तुपालन हार योजनापरस्ताबित है जिसके अंतरगत गरीबी रेखा के नीचे जयावे नियापर करने वाली ऐसी दिब्यांग दमपतियों जिनमें पती पत्नी दोनों दिब्यांग हो अत्वा उनमें से एक की ब्रत्य हो गई हो और दूस करत्रिम अंग कैलीपर ट्राइ साइकल वीलचेर आधी उपलप्त कराने है तुप सैंटीज को और रुपए की विस्तापस्तावी थे अल्फ संक्यक कल्याओं पदान मंती जन्विकास कारकम के अंतरगत अल्फ संक्यक बहुले छेतरों में शिक्षा सुच्चिता स्वास्त पेजलत था मूल भूत वस्त अपना सुविधाओं में सुधारेत 783 को रुपए की विस्तापस्तावी थे अंतरगत मदर्सों अवं मक्तबों में धार्मिक शिक्षा के साथ साथ आधरिक विश्यों की शिक्षा की सुविधा प्रदान किये जाने के उद्देश से 499 क्रों रुपए की विस्तापस्तावी थे राजस भू माफियाओं के विरुद्ध प्रभावी कारवाई की जा रही है अब तक 2,49,775 शिकायते भू माफिया पोर्टल पर दर्ज की गई जिन में से 2,36,642 शिकायते निस्तारित की जा चुकी है एंटी भू माफिया वियान के अंत 53 सिबिल बाद 3,477 एफाई यार दर्ज कराई गई है पदेश में दैवी आपदा से प्रभावित परिवारों को राहत पदान किये जाने के लिए आगामी वर्ष में राज आपदा मोचक निदी है दो हजार 578 कल रुपए की बजट बिवस्ता पस्ताबित है राष्ट्री या पदा मोचक निदी है तू एक हजार कल रुपए की बजटा पस्ताबित है पूर में संचारित मुक्य मंत्री किसान अवं सरभेत बीमा योजना के सुरूप में में परिवर्टन करते हुए आगामी वर्ष में मुक्य मंत्री कर्शक दुरगटना कल्याल योजना प्राण प्रदान कराई जाने है तू 99 कल रुपए तथा प्रदान मंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतरगत बीमा आवर्ण प्रदान कराई जाने है तू तीन कवन साथ लाग रुपए की वस्तापस ताबित है आम आद्मी बीमा योजना के अंतरगत लगवक छे लाख लावार को बीमा के लाप प्रदान किराए जाने हे तुचीaches We rank नियोजन चार्थ Αरितार्थिक षिजना प्रदेश के करती से करें प्रदेश की प्रतिव्यक्ति आए बर्ष दो जार अक्ठारा उन्यस में संशोधित अग्रिम अनुवान में 64,330 रुपए आकलित रुई नेपाल अंतराश्ची सीमा से लगे साथ जन्पदों तता यथा पीली बीत लखीबपूर खीरी बहराई श्रावस्ति सिद्धाट नगर बल्रामपुर अवं महराज गंज के 21 विकास खंडों में योजना कार्यान भी थे बॉर्डर एरिया डिवलप्मेंट कारकम के अंतरगत चोहत्तर करो रुपए की विवस्ता प्रस्तावी थे आपकारी शुल्क से राजस्त्र प्राप्ति का अनुमान 37,500 कल रुपए है इस टाम वें पंजी कलंब से 23,197 कल रुपए की प्राप्ति अनुमानित है बहांकर से बहांकर से 8,650 कल रुपए प्राप्ति की अनुमानित है बित्य बर्ष के बजट अनुमान मानवर्प्रस्तुत बजट का आकार 5,12,860 कल रुपए की गई नई योजनाए समलित की गई है प्राप्तियां कुल प्राप्तियां पांच लाख 558 कल रुपए अनुमानित है कुल प्राप्तियों में 4,22,566 कल रुपए की राजस्तु प्राप्तियां तथा 77,290 कल रुपए की पूंजी कल प्राप्तियां समलित है राजसु प्राप्तियों में कर राजसु का आंश 3,18,884 करों 17,00, रुपए है इसमें स्वयम का कर राजसु 1,66,021 करों रुपए तता केंद्रिय करों में राजसु का आंश 1,52,883 करों 17,00, रुपए समलित है व्याय कुल व्याय पांच लाख 12,860 करों 72,00, रुपए अनुमानित है कुल व्याय में 3,95,116 करों राजसु लेखे का व्याय है तता 1,17,743 करों 77,00, रुपए पूजी लेखे का व्याय है समय कितनी दी समय कितनी दी की प्राप्तियों से कुल व्याय गटाने के पश्चाथ 12,302 करों 19,00, रुपए का घाटा अनुमानित है लोक लेखे से 8,500 करों रुपए की शुद्ध प्राप्तिया अनुमानित है समस्त लेंदेन का शुद्ध परलाम 3,802 करों 19,00, रुपए जिनात्मक अनुमानित है अन्तिम शेश प्रारंबिक शेश 22,322 करों 87,00, रुपए को हिसाब में लेते हुए अन्तिम शेश 18,520 करों 68,00, रुपए रहना अनुमानित है राजस सुबचत 27,450 करों 88,00, रुपए अनुमानित है राजकोशिये घाटा, राजकोशिये घाटा 53,195 करों 46,00, रुपए अनुमानित है जो वर्ष के लिए अनुमानित सकल राज घरेलु उत्पाद का 2.97 प्रश्यत है एफारबीम की सीमा के इंतरगत राजकीर गरसता सकल राज घरेलु उत्पाद का 28.8 प्रश्यत अनुमानित है मैं माणनियेमुक्ष मंतिरी जी एवन माणनिये बित राज मंतिरी जी ताथा मंतिरी प्रश्यत के माणनिये दोनों उप्रमण्टरियों ताथा सभी माणनिये सदस्यों का अत्यंत आभारी हूँ जिनके सयोग एवं परामर्श से बजट प्रस्तुत करने में सक्षम हो सुका हूँ मैं अपर मुख्य सचे बित एवं बित आयुक्त प्रमुख सचे बित और बित विभाग के अधिकारियों एवं कर्मचारियों तथा सभी विभागों के अधिकारियों एवं कर्मचारियों के पती अपना आभार प्रकट करता हूं जिन्होंने इस बजट को तयार करने में अब ये यूपी के लिए चार लाइने से बर्कित हैं आप लोगों के अनुमत योद्पाइब मानिये मुख्यमंत्री जी के देतरत में क्या करेंगे सुन लीजिए बचाएंगे सजाएंगे समानेंगे तुझे हर बिटे नक्ष को चमका के उभारेंगे तुझे राह इंदात की देखें ये भले गवर नहीं हम नरेंदर भाई के साथ ही हैं कोई और हम वो गुंचे हैं जो बिजली पे हसा करते हैं हम वो दीपक हैं जो आंधी पे जला करते हैं एक शायर में कहा है कि अमल से जिंदगी बनती है जन्नत भी जहन्नम भी ये खाकी अपनी किसमत से न नूरी है न नारी और अन्तिम कि खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले खुदा बंदे से ये पूछे बता तेरी रजा क्या है और दुश्यंत कुमार में कहा था कि कौन कहता है कि आकाश में सुराख नहीं हो सकता एक पत्थर तुजरा दिल से उच्छा लो गया इनी शब्दों के साथ मानवर मैं बित्तिय वर्ष 2020-21 का बजट इस सदन में उपस्तित सभी सम्मानित जनपरदीदों के माद्दम से प्रदेश की जनता को समर्पित करता हूँ मनवर मैं आपका भारी हूँ कि आपने आज के इस मौके पर मनी मुक्त मंत्री होगी आदित तिनाज जी के नियत्तरत तुमें ये चोथा बजट हमको पेश करने के अनुमत दी मैं आपके माद्दम से पूरे सदन को धन्यवाद देता हूँ कि आपने इस सहीयोग के लिए बहुत बहुत धन्यवाद मने राकेश जी का तीन सो में एक नोटिस था उसको सुन लें क्या कहना चाहते हैं मने अद्रिग जी आपने हमको तीन सो में बोलने का मोका दिया इसके लिए मैं आपका अभाज बिर्ट करता हूँ मनी संस्दीकार मंत्री जी केवल इनका सुन लीजिए उसके बाद फिर रिच्थकित करना है इनका केवल सुन लीजिए वो सुनने से काम बन जाएगा पढ़ना नहीं मैं सदन का ध्यान बिधान सबागे उपर बेफन के आप बढ़ जाए लंच ब्रेक का फमे निर्वारित ना होने की इफित की ओर आप लेकरиж करना चाहता हूँ उत्तर पर देश बिज्दाई परीफद में माननिये फदप्सयों के लिए लंच ब्रेक का फमे निर्वारित है देश की राजसभ़ा की फंसथ की भाइद लोगसभ़ा की फंसथ में बर्तमान में लंच ब्रेक का समय निधारित किया जा चुका है लंच ब्रेक ना होने के कारण माननिये फदफ्यों को अपरान भोजन वा नाफते में कठनाई होती है क्योंकि भोजन नाफ्ते के लिए फदन का उबिसन छोड़ कर जाना होता है उफ अवध में तमाम आउफ्यक कारवाही पे मानने फदफों को बंचित होना पड़ता है तमाम जानकारियां अधूरी रह जाती है अधा मैं इस आउचित के परफन पर फदन का धान आकर्फित करते हुए आउफ्यक दोफ्ता सुनिश्चित कराए जाने की मांग करता हूँ आपको कुछ कहना है मानने अध्यक जी आज तो इनकी मांग पूरी कर दीजिए तो आज फिर एक घंटे का कितनी देर का ब्रेक करें हैं मानने अध्यक मैं आज के लिए नहीं कर रहा हूँ मानने अध्यक जी मैं इसके लाओ मैं अन्यक जी एक में टकर सुन लेगा मानने अध्यक हम लोगों को नोटिफ देना होता है नौ बजे हम लोग फदन आ जाते हैं और कल फारेग 6-7 बजे तक हम लोग फदन में रहे और लगभग मैं अपनी बात तो जानता हूँ मैं लगातार फदन में बैटता हूँ और बीच में फदन छोड़के जाना में और बहुत से लोग ऐसे बैखते हैं तो एक घंटे का अगर लिंट वेकर हमेशा के लिए पर्मानेश हो जाए मैं आज की बात में कर आँवाज को मन्य मुख्यमंती जी की तरफ पर हमको पता है कि लिंट की रोफ्था की गई है लेकिन अब पता नहीं है कि मान्य अधिक जी यह दली अरे सुन लिए अरो सुन लिय जी मैं ऐसा करता हूँ एक अधिक दली नेताओं की बर्टक में यही मैं कहने जा रहा था कि सभी मानी नेताओं की बर्टक में जी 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 जहां तक आज का परशन है तो हम ब्रेक करते हैं में मुख्य मंत्री योगी आदे चेनार्ट क्या कह रहे हैं वो दर्शु को दिखा लिखा लिए उसके बाद जीरो और ये पिसी अन्य नियम कें तरगत जो भी विवस्ताइं होती है वो चलता उसके बाद एक बज़े से दो बज़े की बीच में लंच आवर होता है दो बज़ प्रश्यों को भी उसमें शुदा होती है लेकिन दल्य नेता इसमें बैठ करके जो भी तैय करें और चियर का जो भी समन्द में निर्देशों का सरकार उसे पूरी तरह सेमत है दूसरा जो बहुत महत्वपूर्ण सुझाओ है और जिस पर हमें अक्सर मैं दल्य नेताओं की बैठक में भी इस बात को मैं चर्चा किया था और मैं धन्य बाद दूँगा मन्य सदस्य को कि हम जनरल बजट तो पास कर लेते हैं लेकिन विभागिये बजटों पर चर्चा नहीं उपाते हैं विभागिये बजटों पर भी चर्चा होनी चाहिए विभागिये बजट पर हर सदस्य स्मार्ट सिटी पर बोले लेकिन अलग-अलग प्रिष्ट भूमी से आए भे मानने सदस्यों की समस्याईं भी अलग-अलग है अलग-अलग विभागों से उनका संबाद अलग-अलग तरीके से पढ़ता है और उनकी रुची और उनसे दिन प्रति दिन से जुड़ी भी समस्याईं को देखते भी विभागय बजट पर भी चर्चागर होती है तो सरकार इसके लिए पूरी तरह सैमत है और मैं स्वागत करूंगा इस परकार की प्रस्ताव कर इस परकार की किसी भी कारिकरम का जिस पर मा ने सदस्यों को आऊसर भी मिले और हम उस चर्चा को आगे बढ़ा लें लेकिन चर्चा को सार्थक गिसा में आगे बढ़ाने के सामें हमारे सामदे के बेंच पर बैठे वे मित्रगन अगर सयुक करेंगे तो सरकार को पहले भी हमने कहा था कि हर विषय पर हम चर्चा करने को तयार है और एक संवरिप चर्चा के मात्यम से उत्तरप्रदेश विधान मंडल देश के अंदर एक बहुत अच्छा संदेश दे सकता है और स्वाभाई कुर्प से चर्चा होगी तो विभागे मंत्री के स्वाभाई कुर्प से लंच और डीनर की विवस्ता यहाँ पर सोता ही होकी उसके लिए आपको बोलने के हुस्सेक्ता संबोदर नहीं पड़ेगे अक्तों बर्मा जी पूरी बात हो गई अग्का खंडन करता हूँ कि विपच्छ ने कोई भोजन की मांग की है हम भोजन की मांग नहीं किये हैं ये मानिये मानिये विधायक का विक्तिगत अरे वो हसी मजाक हो रही है भीपच्छ ने भोजन की मांग नहीं की और ये बजट इस बिए बठे राए ये प्रहे यार मानिये बाद दूसरी बात को प्रस्तूत करने में सच्छम हुए इसके लिए तो मैं उनको धन्यवाद देता हूं लेकिन ये धिसाहीर वजट है किसानों नौजमानों तो ये तो आप अपनी पारिम बोलेंगे अभी